वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे 498A के केस ख़त्म। आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस केस में दो कपल्स की शादी सन 2008 में होती है और वाइफ के द्वारा 498A का केस दर्ज करवाया जाता है 2021 में। जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो पुलिस हस्बैंड के नाम की चार्जशीट कोर्ट में पेश कर देती है। अब हस्बैंड इस मामले को क्वैश करवाने के लिए पहुंचता है हाई कोर्ट में। अब हाई कोर्ट के द्वारा मामले की तथ्यों और परिस्थितियों को देखते हुए हस्बैंड के पक्ष में फैसला नहीं सुनाया जाता। अंत में ये मामला पहुंचता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के पास। इसमें हस्बैंड के द्वारा अपना पक्ष कोर्ट के समक्ष रखा जाता है कि वाइफ ने 2021 में 498A का केस दर्ज करवाया। इसमें पति का कहना होता है कि पत्नी बदले की भावना से केस दर्ज करवा रही है। माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दोनों पक्षों को सुनने के बाद कोर्ट के द्वारा पांच चीज़ों को देखा जाता है। पहली ये कि दोनों की शादी 2008 में हुई और वाइफ के द्वारा 498A का केस 2021 में दर्ज करवाया गया। दूसरा, इसमें ये क्लियर किया जाता है कि पहले हस्बैंड साइड से डीवी का केस फाइल किया गया और उसकी बदले की भावना के अंदर पत्नी ने 498A का केस दर्ज करवाया है। तीसरा, इसमें ये क्लियर किया जाता है कि इसमें कोई भी स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं है, टाइम प्लेस वाइफ ने कुछ भी मेंशन नहीं किया है। चौथा, माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये बोला जाता है कि अगर पुलिस वालों के पास ऐसा केस आता है तो आप डायरेक्ट एफआईआर मत करो, पहले ये देखो कि मामला सच्चा है या फिर झूठा। और हाई कोर्ट को भी ये कहा जाता है कि अगर आपके पास ऐसा मामला आता है तो हाई कोर्ट के द्वारा क्वैश कर दिया जाना चाहिए। पांचवा, केंद्र सरकार को बोला जाता है कि आपके द्वारा जो नया कानून लगाया गया है उसके अंदर 498A की जो प्रक्रिया है उसकी सेम प्रक्रिया अगर इसमें भी है तो इसमें चेंजेस की आवश्यकता है। और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पति पक्ष को 498A के केस से राहत दे दी जाती है। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।